हलो इस्टुडेंट आज का हमारा टॉपिक है सब्द चीन जैसे मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ इस टोनोग्राफी रिसी प्रणाली में करीब पंदरा सोगे आसपास सब्द चीन है जिसको आपको वैसे ही लिखना है जो जैसे बनता है उसमें अपने से होकर कोई बदलाव नहीं करना है और मैं आपको पहले ही करीब तेरा सोगे आसपास सब्द चीन बता चुका हूँ और जो बच्चा है उसे आज बता रहा हूँ देखिए जैसे है जो लो सब्द चीन भी सब्दों की तरह लाइन के ऊपर लाइन में लाइन काट कर लिखे जाते हैं जैसे जो लोग लाइन में जो लोग ध्यान से देखिए एक बार और जो लोग कौन लोग लाइन के ऊपर कौन लोग कुछ लोग लाइन में हम लोग लाइन के उपर, तुम लोग लाइन में, ठीक है, समझ में आया है, तुम लोग लाइन में, इतना इतने इतनी, इतना इतने इतनी, अगर मैटर में या वाक्य के बीच में, अगर इन तीनों में से कोई भी सब्द आये, तो आपको यही सब्दचिन बनाना है, आपको वाक्य के अनुरूप पढ़ना पड़ेगा कि वहाँ पे इतना आएगा, कि इतने आएगी, कि इतनी आएगी, ठीक है? वैसे ही, उतना उतने उतनी ज्यान से देखिए छोटा सा उतना उतने उतनी कितना कितने कितनी जितना जितने जितनी लाइन के उपर सहयक लाइन में सहयोग आकरिती सेम रहेगी बस आपको लाइन के उपर लाइन में लाइन काटकर यह बनाना है अगला है हिस्सा या हिस्से हव रित हव हव एंजन लाइन के उपर हिस्सा हिस्से हमेशा लाइन में हिंदी लाइन काटके हिंदू, हिंदी लिख के छोटटर जेस लगाएंगे तो ये हिंदू हो जाएगा ठीक है, हिंदूस्तान, हिंदूस्तान में अंत में ना अकडा, हिंदूस्तान स्वास्थ या स्वराज्य, लाइन के उपर बड़ा वृत, स्वास्थ या स्वराज्य लाइन में स्वयम या स्वतंत्र, लाइन काटके स्वरूप या स्विकार, अंतर, नामेंजन की आगरिती को दूगना कर देना है, अंतर, लाइन के उपर, अंदर, लाइन में, ठीक है, अंतरीम, अंतरीम, अंदरुनी, महान या महोदय, मवेंजन और हबरीत बड़ा, महान या महोदय, एक बार फिर से देखिए, हबरीत बड़ा, महान या महोदय, लाइन में, मसहूर, महासय, मुसल्मान, मावेंजन और वरीत छोटा, सब वरीत, महासय, मुसल्मान, देखिए ध्यान से, वरीत छोटा, यह महान और महोदय, महासय, मुसल्मान में अक्सर कन्फ्यूज होता है, इसलिए ध्यान से देखिए, महान महोदय में वरीत बड़ा रहेगा, महासय, मुसल्मान में वरीत छोटा रहेगा, मुसलिम मुसीबत लाइन में, ठीक है, आवस्याप, सक्ता सक्ते सक्ति लाइन में आवश्यक्ता आवश्यक्ता में आवश्यक्त बनाके तब एंजन आवश्यक्ता ठीक है सभी को समझ में आया अगर आप कोई भी डाउट हो तो आप मुझे वार्टसप में मैसेज करके पूछ सकते हैं नेश्ट क्लास में मैं उसे बताऊंगा, ठीक है? ठाइंक यू